आधारभूत ज्यामितीय आकृतियों में आज हम बिंदु के बारे में सीखेंगे। बिंदु के बारे में जानने से पहले आइए कुछ चित्र आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, उन पर विचार करते हैं। इसमें पहला चित्र एक पेंसिल का है, दूसरा एक पेन है और तीसरे चित्र में एक परकार है या कंपास है। इनके नुकीले सिरों को ध्यान से देखिए। अगर इस नुकीले सिरों से कोई सूक्ष्म चिन्ह बनाया जा सकता है तो वह सूक्ष्म चिन्ह क्या कहलाएगा? वह एक बिंदु होगा। तो बिंदु क्या होता है, आइए उसके बारे में जानते हैं। बिंदु एक सूक्ष्म चिन्ह है जो समतल में एक स्थिति या अवस्थिति को बताता है या निर्धारित करता है। इसमें न तो लंबाई होती है, न चौड़ाई होती है और न ही मोटाई होती है। तो हम समझ गए हैं कि बिंदु बिना आकृति व आकार वाले गणितीय सांकेतिक चिन्ह होता है, या हम इसको कह सकते हैं कि एक ऐसा वृत्त जिसकी त्रिज्या शून्य हो। जैसा कि आपको चित्र में एक वृत्त दिखाई दे रहा है, अगर इस वृत्त को हम छोटा करते चले जाएं तो एक स्थिति ऐसी आएगी शून्य के बिल्कुल करीब हो जाएगी।
जब इसकी त्रिज्या
इस अवस्था को ही बिंदु कहा जाता है। तो बिंदु की क्या-क्या विशेषताएं हैं, आइए इसको हम देखते हैं। जितनी बातों पर हम लोग पहले विचार कर चुके हैं उससे यह ज्ञात होता है कि बिंदु में कोई लंबाई नहीं होती, यानी बिंदु की लंबाई शून्य होती है और बिंदु की चौड़ाई भी शून्य होती है। जब लंबाई और चौड़ाई शून्य होगा तो बिंदु का क्षेत्रफल भी शून्य होगा। बिंदु की मोटाई भी शून्य होती है, इसलिए बिंदु का आयतन भी शून्य होगा। ये मुख्य रूप से बिंदु की विशेषताएं हैं। अब हम देखते हैं कि किसी बिंदु का निर्धारण या उसको व्यक्त कैसे करते हैं।
अगर हम किसी जगह पर बिंदु का चिन्ह बनाते हैं तो उसको अंग्रेजी या हिंदी वर्णमाला के अक्षर से व्यक्त करते हैं।
जैसे कि आपको चित्र में दिखाया गया है, इसमें तीन बिंदु हैं और तीनों को अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षर ए, बी और सी से दिखाया गया है। यूक्लिडियन geometry में जब हम किसी बिंदु को द्विविमीय या समतल में दिखाते हैं तो x और y के रूप में दिखाते हैं, यानी किसी मूल बिंदु से उसकी x axis पर क्या दूरी है और y axis में क्या दूरी है, जैसा कि आपको चित्र में दिखाया गया है। इसमें दो बिंदु हैं, A और B, दोनों की स्थिति मूल बिंदु O से दिखाया गया है। A की स्थिति xy के रूप में है और B की स्थिति x1 y1 के रूप में है। इसी तरह से जब हम किसी बिंदु को अंतरिक्ष में दिखाते हैं तो उसके लिए हमें तीन निर्देशांकों की जरूरत पड़ती है, x axis, y axis और z axis. जैसा कि आपको चित्र में दिखाया गया है, एक बिंदु है P, उसको तीनों एक्सिस के आधार पर दिखाया गया है x y z के रूप में, जैसा कि चित्र में आप लोग देख रहे हैं। तो इस तरीके से हम बिंदु को व्यक्त करते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आप लोग बिंदु के बारे में समझ गए होंगे। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। Thank you.